क्या पिता से अलग होने के बाद श्वेता पलक में होते थे जगडे? श्वेता के कौन से रास का पलक ने किया खुलासा? क्या मा बेटी के रिष्टे में आई थी दरार? कैसी है पलक की बच्पन की यादे और क्या कुछ पलक ने शेर किया अपनी मा के बारे में आई ये जानते हैं पॉपिलर टीवी शो कसोटी जिंदगी से फेमस हुई श्वेता तिवारी अकसर अपने परसनल लाइफ को लेकर चर्चा में रहती है उन्होंने अपने जीवन में कई उताच चड़ाव देखे हैं लेकिन इस दोरान वो कभी डगमगाई नहीं बलकी होसले के साथ आगे बढ़ती गई बड़ी बड़ी मुश्किलों का गटकर सामना करने वाली श्वेता तिवारी की बेटी पलक तिवारी को अपनी माँ पर गर्व है पिंक विला को दिये एक इंटरव्यू में पलक तिवारी ने इस बात का खुलासा किया है उन्होंने बताया हम दोनोंने मिलकर कई लड़ाईयां लड़ी हैं मैंने अपनी मा को कई परिशानियों का सामना करते देखा है लेकिन उन्होंने कभी खुद को नहीं बदला वो पहले जैसी थी वो आज भी वैसी ही है मैं उनसे बहुत प्यार करती हूँ मुश्किल समय को मम्मी ने कभी उन पर हावी नहीं होने दिया जब आप मुश्किलों का लगतार सामना करते हो तो आपके दिल में कड़वाहट आ जाना स्वभाविक है लेकिन मेरी मम्मी ऐसी नहीं है वो हमेशा पूरी ताकत के साथ सिचुएशन का सामना करती है चाहे कुछ भी हो जाए अपनी मम्मी श्वेता तिवारी के बारे में बात करते हुए पलक ने आगे कहा मुझे उन पर गर्व है कि वो मेरी मा है मैं जब छोटी थी तब वो स्कूल में पैलन्स मीटिंग के लिए आती थी और मैं खुश हो जाती थी वो एक स्टार है इसलिए नहीं बलकि वो एक अच्छी मा है इसलिए मुझे उन पर नाज है हम दोनों एक दूसरे के काफी करीब है और अकसर अपनी फीलिंग्स एक दूसरे के साथ शेयर करते हैं वेल अगर पलक की बात करें तो वो सोशल मीडिया पर काफी अक्टिव रती हैं अकसर अपनी बोल तस्वीरों से फैंस को लुभाती नजर आती हैं पलक जल्द ही आक्टिंग की दुनिया में कदम रख सकती हैं उनकी मा उन्हें स्क्रीन पर देखने के लिए काफी एक्साइटिद हैं तो व्यूवर्स आपको ये मा बेटी का बॉन कैसा लगा पोस्ट करिए अपनी राए तब तक देखते नहीं चाली मसाला